हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टक्कर के बारे में। टक्कर ऐसी चीज है जिसके बारे में हम सभी जानते हैं, बचपन से आज तक वही तो करते आ रहे हैं, कभी यहां टक्कर कभी वहां टक्कर, है ना। टक्कर में होता क्या है बच्चों कि कोई दो चीजें होती है जो गति करते हुए एक दूसरे से टकरा जाती है और इस घटना को हम टक्कर कहते हैं। ये तो है हमारी लैंग्वेज कि दो बच्चे थे, लड़ रहे थे, दोनों ने सिर को भिड़ा दिया, उसको हमने बोला कि अरे टक्कर हो गई। दो बाइक थी, आपस के अंदर टक्कर आ गई, वो टक्कर हो गई। लेकिन फिजिक्स किसे मानता है टक्कर? फिजिक्स की लैंग्वेज हमेशा जो हमारी लैंग्वेज है उससे काफी अलग होती है। आज फिजिक्स वाली देखते हैं। जब दो कण एक दूसरे की ओर गति करते हुए तो निकट आने पर पारस्परिक अन्योन्य क्रियाओं के कारण उनकी गति, ऊर्जा या संवेग परिवर्तित हो जाए तो यह घटना टक्कर कहलाती है। भैया दो चीजों को बड़ा ध्यान से समझना बच्चों। मैंने यहां पर बात क्या की है कि जब दो कण एक दूसरे की ओर गति कर रहे हैं, मान लीजिए ये पहला कण है और ये दूसरा कण है और दोनों एक दूसरे की ओर गति कर रहे हैं, तो निकट आने पर पारस्परिक अन्योन्य क्रियाओं के कारण, तो बच्चों जब ये निकट आ गए ना, कोई जरूरी नहीं है एक दूसरे के कांटेक्ट में आए, हाँ आ भी सकते हैं। ये पहला कण था, इधर की ओर गति कर रहा था, ये दूसरा कण है, इधर की ओर गति कर रहा है। हो सकता है वो दोनों एक दूसरे के कांटेक्ट में आ गए, एक दूसरे से टक्कर सच्ची में कर ली। मेरा सिर था, सामने वाले का सिर था, हम दोनों ने एक दूसरे से भिड़ा दिया सिर, टक्कर हो गई। लेकिन फिजिक्स बोल रही है कोई ये भी टक्कर है, जो आप एक दूसरे से सिर को भिड़ाते हो वो भी टक्कर है, लेकिन ये भी टक्कर है। अगर दोनों कण एक दूसरे के निकट आ गए और उनके बीच में पारस्परिक अन्योन्य क्रियाएं, मतलब एक दूसरे के साथ ऐसी कुछ क्रियाएं हो जाए कि गति, ऊर्जा, संवेग चेंज हो जाए, तो ये प्रक्रिया टक्कर कहलाती है। देखिए मैंने स्पष्ट शब्दों में लिखा है, टक्कर में दो पिंडों या कणों का संपर्क में आना आवश्यक नहीं है। अब तो दिमाग खराब हो गया ना कि भैया अरे टक्कर है सर जी, टक्कर होगी, इसका मतलब तो यह होगा कि दोनों कण तो एक दूसरे के साथ यूं टक्कर करेंगे, बिना कांटेक्ट में कौन सी टक्कर होती है। हमने तो टक्करों को ऐसे ही देखा कि इधर से दो चीजें आई या धड़ाम से टक्कर हो गई। अब ऐसे थोड़ी ना टक्कर होगी, दो चीजें आई और ऐसे निकल गई, इसे हम टक्कर नहीं कहते, इसे तो बोलते हैं बाल बाल बचना, है ना। तो फिर यहां पर ऐसी बातें कैसे हो रही है? यहां पर तो बात यह होगी कि ये तो टक्कर है, लेकिन अगर दो चीजें एक दूसरे के निकट आ गई तो भी टक्कर है।
देखिए बच्चों, टक्कर का जो मेन मोटिव है वो क्या है? टक्कर का मेन मोटिव है ये गति, ऊर्जा, संवेग को बदलना। संवेग बदल रहा है तो वेग भी बदल रहा है, मतलब गति चेंज हो जाना, ऊर्जा चेंज हो जाना, संवेग चेंज हो जाना, वेग चेंज हो जाना, ये है मोटिव। जब दो कण एक दूसरे के पास आ रहे हैं और उनके ये चीजें चेंज हो रही है, इसका मतलब टक्कर हो रही है। यही तो होता था। देखो यहां पर एक वस्तु पड़ी है बच्चों, इधर से एक वस्तु आई और ये गति कर रही थी और ये इस वस्तु पर है टकराई, अब ये दोनों ही गति कर रही है। कैरम बोर्ड खेलते थे अपन, है ना, तो देखना वो जो कैरम बोर्ड होता है उसके ऊपर क्या थी, वो क्या बोलते हैं उसको, जो भी है कॉइन से वो पड़े रहते थे। इधर स्ट्राइकर से आपने मारा, वो तो रुके हुए हैं, इधर स्ट्राइकर के पास आपने स्ट्राइकर को ऊर्जा दी, स्ट्राइकर जाकर के उससे टकराया, अब दोनों अलग-अलग डायरेक्शन के अंदर चले गए, गए कि नहीं? हाँ। जब देखो बच्चों वो रुका हुआ था, आपने उसका क्या किया, उसको ऊर्जा भी दी, मतलब उसकी ऊर्जा परिवर्तित हुई, उसका वेग भी परिवर्तित हुआ, उसने गति भी की और उसका संवेग भी परिवर्तित हुआ। सब कुछ हुआ कि नहीं हुआ उस गुट्टी के पास? हुआ ना। तो यही चीज टक्कर है, मतलब उसकी गति, उसका वेग, उसकी ऊर्जा, उसका संवेग बदलना ही टक्कर है। तो भैया ऐसा तो हो सकता है, मान लिया। इसके अलावा कभी भी देखना आप, दूसरी बात यहां पर क्लियर होगी कि सामान्यतः दो स्थूल पिंड टक्कर में एक दूसरे को स्पर्श करते हैं। स्थूल पिंड होता है बच्चों मैक्रो ऑब्जेक्ट्स, ठीक है, मैक्रो पार्टिकल्स को बोल सकते हो, मतलब बड़े वाले, जैसे स्ट्राइकर था वो गोटी थी, कांच गोली के अंदर आप ऐसे ही करते हो ना, वो कांच गोलियां पड़ी होती है, इधर से मारा कांच गोली, कांच गोली कॉन्टेक्ट में टक्कर की और है चलने लगी। तो जो स्थूल पिंड है, जो बड़े पिंड है, वो टक्कर में एक दूसरे को स्पर्श करते हैं। लेकिन आवेशित सूक्ष्म कणों की टक्कर में कण एक दूसरे को बिना स्पर्श किए भी प्रभावित कर देते हैं। देखिए अगर यहां पर एक पॉजिटिव चार्ज पड़ा है, इधर से मैं पॉजिटिव चार्ज लेकर के आया, तो क्या बच्चों ये एक दूसरे के कांटेक्ट में आएंगे? कभी नहीं आ सकते। पॉजिटिव पॉजिटिव क्या करेंगे? प्रतिकर्षण करेंगे। तो बताओ बच्चों इनमें टक्कर होगी कि नहीं होगी? ये रुका हुआ था, इधर से मैं पॉजिटिव चार्ज लेकर के आया, तो अब ये क्या करेगा? ये दूर जाएगा, ये वाला पॉजिटिव चार्ज ये दूर जाएगा, इधर वाला जो पॉजिटिव चार्ज है वो भी इस डायरेक्शन में जाएगा। मतलब देखो गति भी चेंज हुई, ऊर्जा भी चेंज हो जाएगी, वेग भी बदल गया, वेग बदला तो संवेग भी बदल जाएगा। मतलब इन दोनों में क्या हो गई, एक दूसरे के बिना स्पर्श किए ही, बिना स्पर्श किए ही, बिना स्पर्श किए क्या हो गई, टक्कर हो गई। क्या हो गई? टक्कर हो गई। समझ में आई ना सारी चीजें? ठीक है बच्चों, तो टक्कर क्या होती है, अब दोबारा स्टार्ट करते हैं इस चीज को।
टक्कर क्या है कि जब दो कण एक दूसरे की ओर गति करते हैं तो निकट आने पर पारस्परिक अन्योन्य क्रियाओं के कारण गति या ऊर्जा या संवेग वेग परिवर्तित हो जाए तो यह प्रक्रिया टक्कर कहलाती है। और टक्कर में दो पिंडों या कणों का संपर्क में आना कोई जरूरी नहीं है। सामान्यतः जो बड़े वाले पिंड होते हैं वो कांटेक्ट में आते हैं, लेकिन जो आवेशित सूक्ष्म कण हैं वो एक दूसरे को बिना स्पर्श किए ही प्रभावित हो जाते हैं। दो पिंडों की टक्कर में रेखीय संवेग संरक्षण का नियम सदैव लागू होता है। जब भी टक्कर होगी ना तो वहां पर रेखीय संवेग संरक्षण का नियम पक्का लागू होगा, लेकिन प्रयोगों से यह ज्ञात होता है कि कुछ टक्करों में गतिज ऊर्जा संरक्षित होती है और कुछ में नहीं होती। ये क्या चीजें हैं इनके बारे में भी बात करेंगे, सब कुछ चीजें समझ में आएगी, थोड़ा सा इंतजार कीजिए। बस इस बात को हमेशा याद रखना है कि दो पिंडों की टक्कर में रेखीय संवेग संरक्षण तो पक्का लागू होगा, लेकिन गतिज ऊर्जा संरक्षण वाला नियम कहीं लागू होगा और कहीं लागू नहीं होगा। समझ में आया ना बात? अब देखिए आप, टक्कर जो होती है ना भैया, इसके दो प्रकार होते हैं। कितने प्रकार? टक्कर के दो प्रकार होते हैं, ठीक है। अब टक्कर के कौन-कौन से दो प्रकार हैं वो भी बात कर लेते हैं। ब्रेकिंग न्यूज है ना, टीवी चैनल्स वाले ऐसे ही करते हैं, ब्रेकिंग न्यूज। तो आज की ब्रेकिंग न्यूज की टक्कर के दो प्रकार, पहले का नाम पूर्णतः प्रत्यास्थ टक्कर और दूसरे का नाम पूर्णतः अप्रत्यास्थ टक्कर। अब पूर्णतः प्रत्यास्थ टक्कर में क्या होता है, अच्छा टीवी चैनल्स वालों को छोड़िए, यहां आते हैं। पूर्णतः प्रत्यास्थ टक्कर में बच्चों क्या होता है, ध्यान देना। पूर्णतः प्रत्यास्थ टक्कर की अगर परिभाषा की बात करूं तो ऐसी टक्कर होती है बच्चों ये जिसमें गतिज ऊर्जा, जिसमें गतिज ऊर्जा व संवेग, गतिज ऊर्जा व संवेग दोनों संरक्षित है। दोनों क्या रहते हैं? संरक्षित रहते हैं। समझ में आई बात? ऐसी टक्कर जिसमें गतिज ऊर्जा व संवेग दोनों संरक्षित रहते हैं पूर्णतः प्रत्यास्थ टक्कर कहलाती है। मतलब कि टक्कर होने से पहले जितनी गतिज ऊर्जा है, टक्कर होने के बाद में भी उतनी ही गतिज ऊर्जा रहेगी। ऐसी टक्कर पूर्णतः प्रत्यास्थ टक्कर कहलाती है। मैं परिभाषाएं बोल करके बता रहा हूं, लिख नहीं रहा है यहां पर। दोबारा सुनिए इसकी पूर्णतः प्रत्यास्थ टक्कर की परिभाषा कि जब दो पिंडों की आपस में टक्कर होती है तथा वहां पर गतिज ऊर्जा और संवेग दोनों संरक्षित रहते हैं तो ऐसी टक्कर पूर्णतः प्रत्यास्थ टक्कर होती है। या फिर यूं कहूं कि जब दो पिंड एक दूसरे से टकराते हैं तो जितनी गतिज ऊर्जा टक्कर से पहले होती है उतनी ही गतिज ऊर्जा टक्कर के बाद होगी, तो ऐसी टक्कर पूर्णतः प्रत्यास्थ टक्कर कहलाएगी। समझ में आई ना सारी बात बच्चों? ठीक है। अब इसके बारे में और क्या चीजें खास बात है इसको समझते हैं हम। कहां से, मानिए ये एक पिंड है बच्चों जिसका द्रव्यमान कितना है, m1 है।
ये एक पिंड है जिसका द्रव्यमान m1 है और ये बच्चों u1 वेग से गति कर रहा था, और एक पिंड है ये m2 द्रव्यमान है इसका और ये गति कर रहा था u2 वेग से। अब क्या होता है कि इन दोनों की टक्कर हो जाती है और रही ये एक इधर से आया, ये यहां था और दोनों एक दूसरे से टकरा गए, तो टक्कर हो गई। और टक्कर होने के बाद में क्या होगा कि ये जो m1 द्रव्यमान वाला जो कण था ना, इसका वेग हो जाएगा v1, और जो m2 द्रव्यमान वाला कण था ना, इसका वेग हो जाएगा v2। लेकिन मैं कह रहा हूं कि इनकी जो टक्कर हो रही है वो पूर्णतः प्रत्यास्थ टक्कर है। मतलब क्या होगा बच्चों, अगर मैं बात करूं यहां पर संवेग संरक्षित रहेगा। क्या रहेगा? संवेग संरक्षित रहेगा। तो संवेग संरक्षण के नियम से देखो इसका संवेग कितना, एम वन you one द्रव्यमान गुणा वेग होता है संवेग, प्लस दूसरे पार्टिकल का एम टू you to बराबर होगा किसके, M one V one plus M two V two. इस तरीके से बच्चों जब ये वाला नियम आ जाए ना, संवेग संरक्षण, संवेग संरक्षित है, तो वो टक्कर कौन सी है, वो पूर्णतः प्रत्यास्थ टक्कर है। और उसके साथ में ये भी होना चाहिए, ऊर्जा संरक्षण का नियम भी अप्लाई होना चाहिए। ऊर्जा संरक्षण नियम से देखिए कैसे, इसके लिए अगर गतिज ऊर्जा संरक्षित करूं तो half M U one square plus half M one था ये, M two U two square बराबर आएगा किसके, half M one V one square plus half M two V two square. देखिए गतिज ऊर्जा भी संरक्षित है और संवेग भी संरक्षित है, तो इस प्रकार की टक्कर क्या कहलाएगी बच्चों, पूर्णतः प्रत्यास्थ टक्कर होगी। ये पूर्णतः प्रत्यास्थ टक्कर है। यहां देखिए टक्कर से पहले की गतिज ऊर्जा और टक्कर के बाद की गतिज ऊर्जा बराबर है। टक्कर से पहले का संवेग और टक्कर के बाद का संवेग भी क्या है, बराबर है, मतलब वो संरक्षित रह रहा है, वो बदल नहीं रहा, और ऐसी टक्कर होती है पूर्णतः प्रत्यास्थ टक्कर। समझ में आई बात? ठीक है। इसके बाद में बात करते हैं पूर्णतः अप्रत्यास्थ टक्कर। इसे आप समझना बच्चों कि इसके अंदर क्या चीजें होती है, पूर्णतः अप्रत्यास्थ टक्कर में क्या चीजें होती है। पूर्णतः अप्रत्यास्थ टक्कर की जो सबसे पहली खास बात होती है वो बच्चों ये होती है कि इसमें दोनों पिंड चिपक जाते हैं। इसमें दोनों पिंड चिपक जाते हैं। क्या कर जाते हैं? चिपक जाते हैं। इसमें दोनों ही पिंड चिपक जाते हैं। और इसकी दूसरी खास बात यह है कि इसमें संवेग संरक्षित रहता है। संवेग क्या रहता है? संरक्षित रहता है, परंतु गतिज ऊर्जा संरक्षित नहीं रहती। परंतु गतिज ऊर्जा संरक्षित नहीं रहती, गतिज ऊर्जा संरक्षित नहीं रहती भैया, इसमें केवल संवेग संरक्षित रहता है। क्यों? यहां पर लिखा था दो पिंडों की टक्कर में रेखीय संवेग संरक्षण का नियम तो हमेशा लागू होगा, भले टक्कर प्रत्यास्थ हो या अप्रत्यास्थ हो, लेकिन गतिज ऊर्जा कहीं तो संरक्षित होगी लेकिन कहीं नहीं होगी। होगी कहां? पूर्णतः प्रत्यास्थ में होगी, कहां नहीं? पूर्णतः अप्रत्यास्थ में। समझ में आई बात? ठीक है, अब देखिए कैसे है। ये देखिए बच्चों, एक m1 द्रव्यमान का कण था जिसका वेग u1 था और एक m2 द्रव्यमान का कण था जिसका वेग u2 था, और इनकी क्या हो जाती है, टक्कर हो जाती है घमासान सी, और अब ये दोनों चिपक जाएंगे, m1 और m2 एक दूसरे से चिपक जाएंगे और v वेग से गति करेंगे। ये होगा पूर्णतः अप्रत्यास्थ टक्कर में लिखा हुआ ना, दोनों पिंड एक दूसरे से चिपक जाएंगे। जब चिपकेंगे मतलब पूर्णतः अप्रत्यास्थ टक्कर है, प्रत्यास्थ में चिपकते नहीं है, अप्रत्यास्थ में ही चिपकते हैं। अगर यहां पर बच्चों मैं संवेग संरक्षण का नियम अप्लाई करूं, संवेग संरक्षण वाला, तो क्या होगा, m1 u1 इसका संवेग प्लस इसका, तो कितना है द्रव्यमान गुणा वेग m2 u2 बराबर किसके होगा बच्चों, बराबर किसके होगा, द्रव्यमान कितना है, दोनों को दोनों चिपक गए तो इकट्ठा द्रव्यमान m1 plus m2 और गुणा में वेग v। यहां से कई बार आपसे बच्चों वेग भी पूछ लिया जाएगा, तो उसका मान कितना आएगा, m1 u1 plus m2 u2 बटा में m1 plus m2। काफी बार है ना यहां से वेग पूछ लिया जाएगा आपसे कि वेग का मान बताओ, टक्कर के बाद में वेग का मान बताओ, एग्जाम्पल्स आ जाते हैं तो इस फॉर्मूले से निकाल लेंगे। और गतिज ऊर्जा में देखिए यहां पर क्या होता है, ऊर्जा संरक्षण का अगर मैं नियम अप्लाई करूं यहां पर, तो पहले कितनी रहेगी, एक बटा दो M one U one square plus एक बटा दो M two U two square बराबर किसके आएगा, एक बटा दो M one plus M two V square. होना तो ये चाहिए था लेकिन ऐसा नहीं होता, ऊर्जा संरक्षित बराबर नहीं होती। उधर वाली साइड में है ना कुछ ना कुछ ऊर्जा और आ जाती है बच्चों, उधर ऊर्जा क्या आ जाती है, और ऊर्जा आ जाती है, मतलब ऊर्जा का हानि हो जाती है। मेरा कहने का मतलब यह है कि जितनी ऊर्जा इधर थी, मान लीजिए ये है पांच, इधर ये इसका मान पांच है प्लस इसका मान भी पांच है, तो बराबर होना क्या, ये क्या चाहिए था, दस होना चाहिए था, लेकिन होता कितना है, नौ है। उसके साथ में अपन ने वो ऊर्जा लिखी है ना, वो एक लिखी है मैंने, ये एक होती नहीं है, ये कहां चली जाती है, क्यों है ना, ये ऊर्जा हानि है, ये टक्कर होने में है ना ऊर्जा हानि हो जाती है। भी कुछ ना कुछ मात्रा में जब दो कणों की टक्कर हो रही है तो वहां पर ऊर्जा कम हो जाती है। ये उष्मा ऊर्जा के रूप में कम हो सकती है, ये ध्वनि ऊर्जा के रूप में कम हो सकती है, कोई अन्य रूप में कम हो सकती है। और इसे क्यू को बोला क्या जाता है, वैसे इसे उत्तेजन ऊर्जा बोला जाता है। क्या बोला जाता है बच्चों, उत्तेजन ऊर्जा बोला जाता है। मतलब यहां पर ऊर्जा संरक्षण के नियम की पालना नहीं होती। ऊर्जा संरक्षण के नियम की पालना ये होती जब ये वाली वैल्यू सिर्फ इतनी की वैल्यू के इक्वल आती, लेकिन वहां पर अपन ने क्यू लिखा है वो क्यू ऊर्जा हानि को प्रदर्शित कर रहा है।
तो बच्चों आज की इस वीडियो में आपने टक्कर के बारे में पढ़ा कि ये टक्कर क्या होती है, टक्कर के प्रकार कितने होते हैं, टक्कर कैसे कैसे रहती है और कब संवेग संरक्षण का नियम अप्लाई होगा, कब नहीं होगा, कब ऊर्जा संरक्षण का नियम अप्लाई होगा और कब नहीं होगा, इन सारी चीजों के बारे में डिस्कस कर ली है। तो बच्चों आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।